हेलो एवरीवन, आज से हम WordPress का वीडियो कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें आपको एकदम in-depth नॉलेज दी जाएगी कि आप WordPress में वेबसाइट कैसे बनाएंगे। in-depth नॉलेज का मतलब मैं एक एक पॉइंट यहाँ पे क्या करूंगा, क्लियर बताऊंगा, जिससे क्या होगा कि आपका प्रोसेस आसान हो जाएगा। आप क्या कर सकते हैं, वेबसाइट डेवलप कर सकते हैं आसानी से, क्योंकि WordPress जो होता है वो वेबसाइट बनाने के काम आता है। देखिए WordPress में हम क्या करते हैं, मैं आपको क्लियर बता देता हूं। WordPress में हम डायनेमिक वेबसाइट बनाते हैं। डायनेमिक वेबसाइट बनाने का मतलब प्रोसेस क्या है, यहाँ पे हम डेटाबेस का यूज करते हैं, यहाँ पे हम पीएचपी का यूज करते हैं। वो क्या प्रोसेस होता है वो मैं पूरा आपको क्या करूंगा बताऊंगा। ये जो कोर्स है ये पूरा का पूरा बिगनर के लिए है। मतलब बिगनर क्या कर सकता है, शुरू से इसको ज्वाइन करके एक एक पॉइंट को क्या कर सकता है, क्लियरली समझ सकता है कि आप पॉइंट को कैसे हैंडल करेंगे और कैसे उसको समझेंगे। ये चीजें मैं एक एक करके क्या कराऊंगा, क्लियर कराऊंगा। देखिए WordPress में जो सबसे पहले बात आती है वो आती है what is cms, क्योंकि cms का ही एक अंडर पार्ट है WordPress. तो मैं एक पहले सबसे पहले cms बता देता हूं कि cms होता क्या है। देखिए देखिए cms का मतलब क्या होता है, content management system. देखिए content management system मतलब एक तरह का ऐसा एप्लीकेशन जहां पे आप डिजिटली कंटेंट क्या कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। जैसे जस्ट एग्जांपल के लिए आप इमेज अपलोड कर सकते हैं, टेक्स्ट अपलोड कर सकते हैं, किसी भी टाइप का डेटा आप वहां पे क्या कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। वीडियो, पीडीएफ, इस टाइप का डेटा भी क्या कर सकते हैं, आप अपलोड कर सकते हैं। तो content management system क्या है, एक एप्लीकेशन है, मतलब वो WordPress के साथ में है। वहां पे आप क्या करेंगे, वेबसाइट जब बनाएंगे तो ये सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे जो आप क्या करेंगे उसको यूज कर सकते हैं। देखिए content management system जो होता है वो वेब कंटेंट मैनेज करने के काम आता है। मतलब वेब कंटेंट मैनेज करने का मतलब वेबसाइट का कंटेंट मैनेज करना एक तरह से। आप यहाँ पे क्या करने वाले हैं, वेबसाइट का कंटेंट मैनेज करने वाले हैं। वेबसाइट का कंटेंट मैनेज करने का मतलब ये हुआ कि जो भी डेटा आप रखेंगे वो पूरा मैनेजेबल होगा वेबसाइट के अंदर। तो content management system एक तरह से ये कह सकते हैं कि आप जब WordPress को इंस्टॉल करेंगे, WordPress भी एक content management system है, अभी मैं आगे के प्रोसेस में समझाऊंगा। मतलब एक तरह से मैं ये समझा रहा हूं कि content management system में होता क्या है कि जो आपका 70% काम होता है वो बना बनाया आपको मिल जाता है। वहां पे आपको क्या करना पड़ता है, डेटा अपलोड करना पड़ता है और वहां पे वेबसाइट बनाने का प्रोसेस क्या हो जाता है, तैयार हो जाता है। अब देखिए एक चीज मैं और क्लियर बता देता हूं यहाँ पे कि WordPress ही नहीं है content management system, बहुत सारे cms है। मतलब content management system का मतलब cms, मतलब cms बहुत तरह के होते हैं वेबसाइट बनाने के लिए। आपने सुना होगा WordPress सुना होगा, पर WordPress के अलावा भी cms होते हैं जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, वेबसाइट बना सकते हैं। हम उन cms को क्यों नहीं यूज करेंगे वो मैं बताऊंगा। देखिए WordPress को क्यों यूज करना चाहिए, उन cms को क्यों नहीं यूज करना चाहिए, इसका मैं प्रोसेस क्लियर बता दूंगा, जिससे आपका माइंड रहेगा कि मैं WordPress कर रहा हूं तो एकदम बेस्ट cms कर रहा हूं। देखिए देखिए मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पे टॉप थ्री cms मैंने रख रखे हैं, WordPress है, जूमला है, मैजेंटो है। देखिए WordPress टॉप वन cms है। क्यों टॉप वन cms है मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि wordpress cms के थ्रू आप WordPress में आप ई कॉमर्स वेबसाइट बना सकते हैं, ब्लॉगिंग की वेबसाइट बना सकते हैं, लैंडिंग पेज बना सकते हैं, कुछ एड्स से रिलेटेड वेबसाइट बनानी बना सकते हैं, आप एजुकेशनल वेबसाइट बना सकते हैं। मतलब WordPress एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको किसी भी टाइप की वेबसाइट बनाने का ऑप्शन देता है।
मगर ये जो जुमला और मैजेंटो है, ये भी एक cms है, ये भी ओपन सोर्स है, ये भी फ्री है, आप इसको भी क्या कर सकते हैं, डाउनलोड करके इंप्लीमेंट करके वेबसाइट बना सकते हैं। और जुमला जो और मैजेंटो है, एक तो टफ है प्रोसेस में, मतलब आप काम करेंगे और देखेंगे तो ये प्रोसेस में बहुत टफ है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा काम क्या करना पड़ेगा, मैनुअली कोड के थ्रू करना पड़ेगा। Wordpress में आप विदाउट कोड क्या करने वाले हैं, पूरी की पूरी वेबसाइट को बनाने वाले हैं। तो एक चीज मैं क्लियर कर देता हूं, जुमला और जो मैजेंटो है वहां पे आप क्या करते हैं, वहां पे ई कॉमर्स वेबसाइट बनाते हैं, मगर वहां पे कोडिंग की नॉलेज होनी चाहिए बंदे को, थोड़ा कोड का प्रोसेस क्या होता है वहां पे यूज होता है। मगर Wordpress एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको कोडिंग की जरूरत नहीं पड़ती, आप विदाउट कोड पूरी की पूरी वेबसाइट बना के क्या करते हैं, एक पूरी की पूरी वेबसाइट बना के तैयार कर सकते हैं। अब मैं एक प्रोसेस और क्लियर करा देता हूं। देखिए Wordpress अब होता क्या, पहले वो चलते हैं, क्योंकि Wordpress मैंने बताया कि वो एक cms का पार्ट है। cms क्या होता है, content management system होता है। अब हम देखते हैं what is Wordpress. देखिए Wordpress क्या है, एक free open source content management system है जिसको पीएचपी में क्या है लिखा गया है। मतलब पीएचपी में लिखे जाने का मतलब जिसकी प्रोग्रामिंग जो की गई है, पीछे बैकएंड की जो प्रोग्रामिंग है वो पीएचपी लैंग्वेज में की गई है। मतलब पीएचपी तो यहाँ पे लिखा है, वहां पे एचटीएमएल भी यूज है, सीएसएस भी यूज है, जावास्क्रिप्ट भी यूज है, जेक्वेरी भी यूज है, बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजी है जो बैकग्राउंड में यूज की गई है। मगर अपना तो काम क्या होता है, प्रोसेस को केवल इंप्लीमेंट करना। प्रोसेस को इंप्लीमेंट करने का मतलब ये हुआ कि आपको पीछे पता ही नहीं चल पाता कि इसके इसके पीछे कोड किसका है। मगर Wordpress जो बैकग्राउंड में जो कोड यूज करता है वो पीएचपी का यूज करता है सर्वर के लिए, और फ्रंट एंड के लिए क्या यूज करता है, HTML, CSS, JavaScript, jQuery, इनका यूज वो फ्रंट एंड के लिए करता है। और Wordpress जो है डेटाबेस जो यूज करता है वो माइस्क्यूएल यूज करता है। माइस्क्यूएल डेटाबेस के अंदर डेटा क्या होता है, स्टोर होता है। तो जब भी हम डायनेमिक वेबसाइट बनाते हैं तो ये चीज ध्यान रखना गाइस कि डायनेमिक वेबसाइट में हमेशा डेटाबेस का नाम जरूर आएगा, कि क्योंकि जब हम डेटा को रखेंगे कहीं पे, मान लो मैं आपसे कहता हूं कि आप डेटा स्टोर करके रखते हैं, तो डेटा जब स्टोर करके रखने की बात आती है तो वहां पे डेटाबेस का रोल होता है। क्योंकि अगर मैं मान लो एक वेबसाइट बनाता हूं और वेबसाइट बना के मैंने क्या किया, एक प्रोडक्ट अपलोड कर दिया मान लो एक वेबसाइट पे, और मान लो मैं दस दिन बाद आया, दस दिन बाद भी वो प्रोडक्ट मुझे दिखेगा, क्योंकि वो प्रोडक्ट आपके पेज पे नहीं है, वो प्रोडक्ट आपके डेटाबेस से आ रहा है। अगर मैं पेज पे स्टैटिक रख के काम करूंगा तो मुझे पेज पे जाके कोड में जाके चेंज करना पड़ेगा। और यहाँ के प्रोसेस में क्या है, यहाँ पे आप क्या करते हैं, जब डेटाबेस का यूज करते हैं तो जैसे ही आप डेटाबेस में चेंज करते हैं या डिलीट करते हो तो वो प्रोडक्ट हट भी जाता है। जैसे आप प्रोडक्ट को अपडेट करते हैं तो प्रोडक्ट का नेम अपडेट भी हो जाता है। तो यहाँ पे प्रोसेस ये है कि जब आप उसको डायनेमिक वेबसाइट बनाते हैं तो डायनेमिक वेबसाइट में हमेशा किसकी बात होती है, डेटाबेस की बात होती है। तो हमेशा जब भी हम Wordpress का यूज करते हैं तो Wordpress बैकग्राउंड में पीएचपी यूज करता है और डेटाबेस के लिए क्या यूज करता है, माइस्क्यूएल यूज करता है। और Wordpress के स्ट्रक्चर में आपको थीम्स मिलते हैं, प्लगइन्स मिलते हैं, जो ये बने बनाए होते हैं, मगर इनका भी कोड क्या होता है, पीएचपी में बना हुआ है, मतलब पीएचपी में किया गया है। आप क्या करते हैं, अपने जरूरत के अकॉर्डिंग उसको यूज करते हैं और इंप्लीमेंट कर लेते हैं। ये पूरा प्रोसेस होता है। अब देखिए मैं एक चीज और क्लियर कर देता हूं, यहाँ पे एक चीज क्या क्लियर कर देता हूं कि डेटाबेस का क्या रोल होगा।
अगर डेटाबेस आपकी वेबसाइट से हट जाए तो वहां पे क्या रोल क्रिएट करेगा। अगर आपके वेबसाइट से डेटाबेस हट गया तो आप ये समझिए समझिएगा कि आपकी वेबसाइट वहां पे बंद हो जाएगी, रुक जाएगी, क्योंकि डेटाबेस से ही डेटा वहां पे क्या होता है, डिस्प्ले होता है, और सारा का सारा जो काम होता है वो डेटाबेस में क्या होता है, मैनेज होता है। डेटाबेस में मैनेज होता है डेटा, वहां से डेटा आपको रिफ्लेक्ट होता है, वहां से डेटा क्या होता है, दिखता है। तो ये एक Wordpress का प्रोसेस था जो मैंने आपको समझाया कि cms क्या होते हैं, Wordpress क्या होते हैं। अब हम एक एक करके क्या करेंगे, इसके टॉपिक्स पे जाएंगे। जैसे हम नेक्स्ट प्रोसेस में देखेंगे कि सर्वर इंस्टॉलेशन कैसे करेंगे और Wordpress को लोकली पे सेटअप कैसे करेंगे। एक एक चीजें बिल्कुल डीप में क्लियर कराई जाएंगी, जिससे आपको क्लियरिटी हो पाए कि मैं Wordpress में क्या करूंगा, वेबसाइट कैसे बनाऊंगा। और एक चीज और बता देता हूं कि Wordpress जब हम डाउनलोड करेंगे तो वो हम कहां से डाउनलोड करेंगे, WordPress डॉट ओ आर जी से डाउनलोड करेंगे। वो भी क्या है, आपके लिए फ्री ओपन सोर्स है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको सर्वर इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा और Wordpress का सेटअप करना पड़ेगा लोकली। वो हम काम लोकली करेंगे। और एक चीज और क्लियर करा देता हूं, हम लोकली भी काम करेंगे और हम लाइव भी करेंगे उसको। जैसे हम वेबसाइट लोकल पे बनाएंगे उसको फिर हम ऑनलाइन सर्वर पे क्या कर देंगे, लाइव कर देंगे, जिससे चीजें क्लियर हो। कभी-कभी माइंड में ये आता है कि जैसे आपने सुना होगा कि हम Wordpress तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ऑनलाइन आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर आप हमेशा काम क्या करिए, लोकली करिए। लोकली करने के बाद उसको आप ऑनलाइन सर्वर पे क्या करिए, अपलोड अपलोड कर दीजिए। ये मैं ये भी मैं प्रोसेस क्या करूंगा, आपको कराऊंगा, तो जिससे क्लियर हो जाएंगे कि हम Wordpress में वेबसाइट कैसे बनाएंगे, cms क्या होता है। एक एक पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए कि cms क्या होता है, Wordpress एक cms का क्या है, पार्ट है। तो जो नंबर वन है, मतलब अगर आप जाके गूगल पे सर्च करेंगे टॉप टेन cms, तो उसमें Wordpress पहले नंबर पे आएगा, फिर जूमला, मैजेंटो, ऐसे बहुत सारे cms है, ओपन कार्ट है, कोल्ड फ्यूजन है, ऐसे बहुत सारे cms है जो वेबसाइट बनाने के लिए यूज होते हैं। और जो मोस्टली यूज होता है, जो डिमांडिंग है इस इस समय, वो क्या है, Wordpress. जो टॉप मोस्ट डिमांड फील्ड है इस समय, वो देखेंगे अगर cms के मामले में तो वो है Wordpress. तो हम Wordpress के थ्रू पूरी की पूरी डायनेमिक वेबसाइट बनाना सीखेंगे। इस पूरे कोर्स के कंटेंट पे मैं आपको क्लियर बता देता हूं कि यहां पे मैं आपको टोटल फोर वेबसाइट बना के दिखाऊंगा। पहली वेबसाइट ब्लॉगिंग के कॉन्सेप्ट की होगी, नेक्स्ट वेबसाइट जो हम बनाएंगे वो एजुकेशनल कॉन्सेप्ट की होगी, फिर हम ट्रैवल की वेबसाइट बनाएंगे, फिर हम ई कॉमर्स वेबसाइट बनाएंगे इस पूरे कोर्स के कॉन्सेप्ट में, जिससे चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। तो अभी मैंने आपको बताया कि cms क्या होता है और Wordpress क्या होता है। नेक्स्ट प्रोसेस में देखेंगे कि Wordpress हम डाउनलोड कहां से करेंगे जो ओपन सोर्स होता है, और सर्वर को इंस्टॉल कैसे करेंगे उसको डाउनलोड करके। ये मैं प्रोसेस क्या करूंगा, नेक्स्ट प्रोसेस में आपको समझाऊंगा।